नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों, आज की शुरुआत करते हैं। आज की शुरुआत करेंगे हम पीएफसी के साथ। पीएफसी के बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो दोस्तों आज है दस जनवरी और दिन के बारह बज के तीस मिनट हो रहा है, लाइव मार्केट ओपन है। अब मुझे लगता है पीएफसी ने जो लेवल होल्ड रखा, मुझे लगता है यहाँ से तेजी का इंडिकेशन देगा, क्योंकि वन मंथ के हाइस पे जा रहा है शेयर और क्या वजह है तेजी की वो भी बताऊंगा थोड़ी देर में। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो power finance corporation limited P F C P F C power finance corporation limited के बारे में बात कर रहा हूँ, गवर्नमेंट सेक्टर अंडरटेकिंग गवर्नमेंट में, ठीक है ना। तो बेसिकली ये क्या करते हैं, ये लोन प्रोवाइड करते हैं, फाइनेंस करते हैं। आपको power finance से नाम समझ आएगा, पावर सेक्टर को फाइनेंस करते हैं लोग। तो बेसिकली इनका काम क्या, पावर सेक्टर को आप देख सकते हैं, पावर से पावर शेयरों में तेज़ी है। तो तेज़ी की वजह तो पावर को जो बजट आ रहा है उसमें कुछ ना कुछ पावर के लिए कुछ ना कुछ रिवाइवल होने वाला है, जिस वजह से इसमें तेज़ी देखने को मिली। बजट बजट के बजट का इम्पैक्ट आपको दिख, दिख ही रहा है आने वाले टाइम पे। पावर और सीमेंट शेयरों के अंदर तेज़ी देखने को मिली, जिस तरह से PowerShare भग रहे हैं। तो पीएफसी क्यों ना भगे उस बीच में। देखिए पावर पावर शेयरों को फाइनेंस करने के लिए पैसे की जरूरत तो पड़ती है पावर कंपनियों को, तो वो ये गवर्नमेंट सेक्टर की कंपनी ये तो प्रोवाइड करेगी, फाइनेंस करेगी। तो गवर्नमेंट की जितनी भी स्कीम होती है, पीएलआई स्कीम होगा जिसमें उसमें इसका भी मेन रोल रहता है। तो power finance रिलेटेड जो भी पेमेंट जाएगी तो वो इसके द्वारा जाएगी ना। तो अब मोटा मोटा आपको समझ आ चुका है। अब चलते हैं शेयर के अंदर चल के आ रहे हैं तो वो समझते हैं। तो सबसे पहले हम चलते हैं कि आज के दिन में क्या ट्रेड कर रहा है वो समझेंगे। तो पहले हम गूगल पर ओपन कर लेते हैं। तो गूगल पे देखेंगे आज पीएफसी के अंदर हो क्या रहा है। तो देखिए मैंने गूगल पे इसका ओपन कर लिया, ओवरव्यू समझते हैं सबसे पहले इसका। तो कंपनी कब से है, सोलह जुलाई उन्नीस सौ छियासी से कंपनी है, headquarter government ministry of power के अंडरटेकिंग में काम करती है, गवर्नमेंट सेक्टर का शेयर है। तो आज ये डेढ़ परसेंट की तेजी के साथ ट्रेड कर रहा है अभी। तो ओपन होता है एक सौ चौबीस रुपये पैंतीस पैसे पे, हाई मारा एक सौ छब्बीस रुपये बीस पैसे का, लो मारा एक सौ चौबीस का, फिफ्टी टू हाई एक सौ तिरपन रुपये पचहत्तर पैसे का, फिफ्टी टू लो एक सौ चार रुपये दस पैसे का। पाँच दिन के अंदर अभी तक इसने हमारे को दो परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में, वन मंथ के अंदर अभी तक दो परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में, सिक्स मंथ के अंदर अभी तक वन परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में, ईयर टू डेट के अंदर अभी तक ढाई परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में। यानी आप देख सकते हैं लास्ट छः महीने से शेयर के अंदर मूवमेंट नहीं आई देखने को, क्योंकि स्लो मूविंग शेयर है, एकदम कछुए की चाल की तरह से चलता है। बट इस शेयर के अंदर आप होल्ड करोगे तो आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे आने वाले टाइम पे। जो मैं टारगेट दे रहा हूँ दस से पंद्रह दिन में डेफिनेटली वो टारगेट हिट होंगे। तो अब Nse की साइड पर आपको सबसे पहले देखते हैं शेयर के अंदर चल क्या रहा वो देखते हैं। तो ये देखिए मैंने Nse की साइड ओपन कर लिया। तो पीएफसी के अंदर अभी देखते हैं कि 53 यानी कि 10 जनवरी 12 बजे तक इसमें तिरपन परसेंट डिलीवरी उठा ली गई है। 10 जनवरी 12 बजे तक इसमें कितने परसेंट डिलीवरी उठा ली, तिरपन परसेंट डिलीवरी। तो ये भी अच्छा इंडिकेशन है। अब देखिए power finance corporation limited के अंदर इसका मार्केट कैप है बत्तीस हज़ार छः सौ चौरासी करोड़ का, stock P F two point fifty one का, रिटर्न ऑफ आर ओ सी ई इसका है नाइन पॉइंट फोर्टी फाइव का, बुक वैल्यू दो सौ पचपन पे काफ़ी अच्छी है, और रिटर्न ऑफ इक्विटी इक्कीस पॉइंट तीन परसेंट का है। और डिविडेंड कंपनी ने अभी तक दिया, बहुत अच्छा इंडिकेशन है, dividend eight point zero eight percent, face value इसकी दस रुपये की है।
अब देखिए कंपनी का स्टॉक इसके अंदर क्या क्या बेनिफिट है। तो कंपनी का स्टॉक कर रहा है zero point forty nine percent book value का अकॉर्डिंग ट्रेड कर रहा है। कंपनी ने गुड डिविडेंड दिया अभी तक का ईयर ईयर वाई, और कंपनी ने डिविडेंड मेंटेन रखा है उन्नीस पॉइंट तेईस परसेंट की ग्रोथ के साथ। और कंपनी की मीडियम सेल ग्रोथ है इसकी पंद्रह पॉइंट बाईस परसेंट, यानी दस साल की मीडियम सेल ग्रोथ काफ़ी अच्छी है। तो ये भी अच्छा इंडिकेशन है। अब देखिए इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न दे लेते हैं हम लोग थोड़ा मोटा मोटा। तो चलते हैं इसका शेयर होल्डिंग। तो देखिए यहाँ पे मैं मनी कंट्रोल की साइड पर आ चुका हूँ। तो इसकी शेयर होल्डिंग देखिए प्रमोटर के पास है होल्डिंग पचपन पॉइंट निन्यानवे, पब्लिक के पास है बारह पॉइंट सैंतालीस और डी I S के पास है तेरह पॉइंट सड़सठ और एफ I S के पास है सत्रह पॉइंट अट्ठासी। काफ़ी अच्छी खासी होल्डिंग है, प्रमोटर के पास होल्डिंग है और एफ I S ने अपनी होल्डिंग इंक्रीज़ करी है सितंबर क्वार्टर के अंदर, तो ये भी काफ़ी अच्छा इंडिकेशन है। अब चलते हैं इसके अंदर और क्या पॉजिटिव साइन है। तो देखिए मैं Ticker Tape के साइड पर हूँ, ये हंड्रेड परसेंट एलिजिबल है इसमें बाय करने के लिए। और देखिए company every year every year company profit making चल रही है, रेवेन्यू भी अच्छा खासा जनरेट कर रही है। आप देख सकते हैं दो हज़ार अठारह से लेकर दो हज़ार इक्कीस तक के रेवेन्यू और प्रॉफिट काफ़ी अच्छे आ रहे हैं। ये काफ़ी अच्छा इंडिकेशन है कि सेल में ग्रोथ देखने को मिली और प्रॉफिट भी ग्रोथ देखने को मिली, जिस वजह से कंपनी डिविडेंड भी देती है। थोड़ा सा आपको डिविडेंड दिखाता हूँ इसका कंपनी ने कितना डिविडेंड दिया अभी तक। तो ये देखिए हम आते हैं डिविडेंड के अंदर। तो कंपनी ने अभी तक हमारे को डिविडेंड दिया है, देखिए यानी कि दो बार इस 2021 के अंदर ने दो बार मिड में डिविडेंड दिया, ढाई रुपये ढाई रुपये तक का, दो रुपये पच्चीस पैसे का, दो रुपये पचास पैसे का। आप देख सकते हैं कंपनी ने काफ़ी अच्छा डिविडेंड दिया है, बोनस भी दिया कंपनी ने, शेयर स्प्लिट नहीं हुआ, बोनस दिया कंपनी ने। तो देखिए company every year quarter result यानी 2021 के अंदर ही देखिए मार्च क्वार्टर के अंदर, जुलाई में, अगस्त में, नवंबर में, यानी कि एक साल में चार बार तो कंपनी ने डिविडेंड दे चुकी है अभी तक। तो ये देखिए समझने वाली बात है कि कंपनी डिविडेंड दे रही है, पूरे फोर क्वार्टर में कंपनी ने डिविडेंड भी दे दिया है। तो ये था। बाकी चलते हैं चार्ट के अंदर, तो चार्ट के अंदर इंडिकेशन देखते हैं। तो सबसे पहले हम चलते हैं वीकली चार्ट पे। तो वीकली चार्ट पे क्या चल रहा है वो देखते हैं। तो ये वीकली चार्ट इसका ओपन करते हैं अपन लोग। तो पीएफसी का है यहाँ पे देखिए इसका वीकली चार्ट ओपन करते हैं। तो सबसे पहले हम वीकली चार्ट ओपन करेंगे इसका। तो देखिए मैंने इसका ओपन कर लिया ये। तो देखिए यहाँ पे हम लोग इसका वीकली चार्ट देखते हैं सबसे पहले। तो वीकली चार्ट पे क्या इंडिकेशन आ रहा है वो देखते हैं सबसे पहले। तो देखिए वीकली चार्ट पे इंडिकेशन जो बन के आ रहा है काफ़ी अच्छे करेक्टिव मोड के बाद शेयर फिर से अप ट्रेंडिंग की तरफ जा रहा है, रिवर्सल आ चुका है शेयर के अंदर। देखिए रिवर्सल यहाँ पर ये देखिए सेवन डेज की एवरेज में स्लाइटली रिवर्स हो गई, यू टर्न ले रही है। तो ये देखिए यहाँ पे जो मैंने बताया था हमेशा कि जब भी एक कैंडल बनती है, डोजी जो बनती है, डोजी नीचे बनेंगी तो तेजी को इंडिकेशन देंगे, ऊपर बनेंगे तो गिरावट को इंडिकेशन देंगे। तो ये नीचे जो डोजी बनी है ड्रैगन फ्लाई, तो ये तेजी को इंडिकेशन देखी गई है और यहाँ से तेजी के दमखम दिखाया है इसने। तो उसके अगले दिन इसमें बनी है इन्वर्टेड हैमर कैंडल, फिर उसके बाद बुलिश कैंडल बन रही है। देखिए कल के दिन अच्छी खासी इन्वर्टेड हैमर कैंडल बनी है, तो कल के ही दिन के कैंडल लेके चलेंगे। तो स्टॉप लॉस हम लेके चलेंगे यहाँ से एक सौ उन्नीस रुपये का स्टॉप लॉस लेके इसे बाय करेंगे शेयर को। आप एक सौ बीस का भी स्टॉप लॉस रख सकते हैं।
ठीक है, तो लास्ट वीक इसमें जो कैंडल बनी है, यानी कि देखिए लास्ट वीक जो इसमें कैंडल बनी है वो काफ़ी अच्छी कैंडल है और इसके ऊपर ही क्लो इसके ऊपर ही ओपन हुआ आज के दिन। तो 119 के ऊपर 123 के ऊपर ही ओपन ओपन होने के बाद इसमें तेज़ी दिखाएगा दिस वीक इस अच्छी खासी, और रिवर रिवर्सल जो आ रहा है वापसी की आ रहा है। तो ये देखिए ये रिवर्सल पूरा वापस हो रहा है। यहाँ पे देखिए एक इंडिकेशन एमएससीडी पे भी दिख रहा है, देखिए पूरा कवरिंग गैप अप को कवर करके अब क्रॉस मूविंग के तैयार बैठा हुआ है। तो यहाँ पे क्रॉस मूविंग जैसी होगी तो इसमें और तेजी देखने को मिली। वीकली चार्ट पे एमएससीडी पे क्रॉस मूविंग आ रही है और आरएसआई हमारा 49 के अबव जा चुका है। तो अब डेली चार्ट पे चलते हैं, तो डेली चार्ट पे हमारे क्या इंडिकेशन है वो समझते हैं। तो देखिए डेली चार्ट पे कल के दिन जो इसमें कैंडल बनी तो वो ऊपर की ओर क्लोज होकर बंद हुआ था। तो आज जो कैंडल फर्मेंट हो रही है ये कैंडल अच्छी खासी बुलिश कैंडल ट्रेड हो रही है। तो अपन को 120 के स्टॉप लॉस से बाय करके चलना है। और देखिए ये जो हर्डल था, यानी कि लास्ट मंथ दिसंबर 15 तारीख का जो हर्डल था, और अभी देखिए 13 दिसंबर का जो हर्डल है उसको ब्रेकआउट मारा शेयर, यानी एक मंथ के हाइस पे जा रहा है शेयर डेफिनेटली। और हर्डल देखिए कल के दिन इसमें इसका ब्रेकआउट मारा था, फिर वापस रिवर्स हो गया, बट आज के दिन इसमें अप ट्रेंडिंग आ रहा है। तो एक मंथ के हाइस पे जा रहा है शेयर, और एक मंथ के हाइस पे जाने के बाद शेयर के अंदर और तेजी देखने को मिलेगी, क्योंकि ये जो मेन नेकलेस है, ये जो कैंडल है, ये जो 125 के ऊपर आज क्लोज कर गया, तो डेफिनेटली कल के दिन इसमें और तेजी देखने को मिलेगी। तो ये हर्डल पूरा ब्रेकआउट मारा है, एमएससीडी पे अप ट्रेंडिंग दिख रहा है, आरएसआई हमारा 458 का अबव चल रहा है, तो ये भी काफ़ी अच्छा इंडिकेशन है। और यहाँ पे जब ब्रेकआउट आएगा, यानी कि ये जैसी अपना जैसी ही अपना आ, क्या बोलते हैं उसको, जैसे ये 200 डेज़ के एवरेज मूव को क्रॉस करेगा तो उसमें और तेज़ी देखने को मिलेगी आपको। तो आपको 120 के स्टॉप लॉस से रखना है। तो पहला टारगेट तो हमारा 130 का ही है, क्योंकि ये हर्डल 126 पे 130 का हम टारगेट लेके चले, क्योंकि शेयर इस टेरिटरी में आने वाला कुछ समय बाद, क्योंकि अच्छी खासी गिरावट को अच्छे से करेक्शन के बाद शेयर अप ट्रेंडिंग आएगा, तो 130 के बाद 135 रुपये तक के टारगेट आपको ईजिली दिख जाएंगे 10 से 15 दिन में। तो क्योंकि 135 क्यों बोलो, ये जो कैंडल देख रहे हैं आपसे 140 की है और शेयर इस टेरिटरी के इतना फंसा, ये अच्छे खासे यहाँ पे कोई ग्रीन कैंडल नहीं है, सारे रेड कैंडल है। जैसे ग्रीन कैंडल का सपोर्ट मिलेगा, जैसे बुलिश कैंडल बनेगी, तो यहाँ पर और भी अप बाइंग देखने को मिलेगी, ये देख सकते हैं आप। तो शेयर अभी इस लेवल के अंदर जैसे इस कैंडल का सपोर्ट लेगा तो 132 तक की कैंडल है ये, तो 130 तक के लेवल ईजिली दिखा देगा। फिर 100 ये जो कैंडल है 138 की, तो मेरा जो टारगेट है 135 तक के, वो ईजिली हिट हो जाएंगे। तो आपको क्या करना है, 10 से 15 दिन के लिए बाय करना है, पैसा होल्ड रखना है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.